प्रेंट्स वेलकम यॉल और पीडिया एजूकेशन सो फ्रेंट्स जैसे आपको पता है विंटर अडिमिशन चल रहे हैं आई इस के अंदर आएंस के अंदर एंड पीएस्यू के अंदर भी जो इंटर्व्यू प्रसेस चल रहा है तो उसी के रिगार्डिंग एक और गूड न विजिंदर सर्वी वीडियो बनाते हैं वीकली अप्डेट का एंड पर इंसीचूट जैसे इच इंसीचूट को सेपरेटली मैं कवर करता हूं ओके तो यहां पे इंडियन इंसीचूट और मेनेजमेंट इंदर फॉर्म्स आउट हुए हैं अब कहां पे जाके आप आप फेलोशीप प्रोग्राम इन मेनेजमेंट 2021 तो यहां पे एरियाज ऑफ स्टेडी कौन कौन से हैं यह वाले एरियाज ऑफ स्टेडी हैं अगर आपने बैचलर डिगरी की है 8-7-4 यह दैन आपका 6.5 CGB होना चाहिए ओके एंड मिनिमुम सिक्टी परसेंट माक्स आपके क्ला सकते हैं that कौन कौन से test कौन से course के लिए area of specialization के लिए आप apply कर सकते हैं जैसे अगर हम लोग बात करें यहाँ पे gate की ओके तो gate वाले student यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको gate लिखा हुआ मिल जाएगा information and system के सामने ऐसी marketing management के सामने आपको मिल जाएगा operation management के सामने आपको मिल जाएगा gate तो यह तीन areas of research हैं जिसमें आप जा सकते हो अगर आपने gate दिया है उसके अलावा अगर आपने cat दिया है तो सभी आप areas में apply कर सकते हो and अब बात करते हैं कि जो इसका application process है तो application process मैंने जैसे बताया आपको इसी website के उपर आपको apply करना है 500 fees है reserve category के लि 2021 last data इसकी apply करने की okay and 16th November 2020 से forms out हो चुके हैं okay तो selection process आपको बता है जैसे आप देख सकते है step 1 the candidate satisfying the academic eligibility criteria as mentioned above should submit their application now उसके बाद ये क्या क्या आपको करना है कैसे कैसे होगा पूरा detail में आप पढ़ सकते हो okay so उसके बाद आपका क्या है instructions instructions के अंदर क्या क्या है इसको भी detail में ज है हमारे लिए यहां पर इसी लिमें discuss नहीं करूंगा okay now यहां पर fees वगरा है क्या आपको मिलने वाला है selected candidate shall required to deposit a commitment fee of rupees 75,000 this fees has to be paid at the time of acceptance of offer letter selected by the selected candidate okay now an amount of 50,000 out of 75,000 deposited by FPM students shall be retained till completion of program and refund shall be considered for the following manner refund 25,000 after completion of term one and refund 50,000 after submission of no due clearance form okay तो कहने का मतलब क्या है यह जैसे आप college में security भरते थे वैसा कुछ है okay now financial assistant की बात assistantship की बात करें यहां पर यह स्पोर्ट की बात करें तो आपकी पूरी fees माफ है and उसके साथ आपको scholarship मिलेगा 30,000 to 35,000 तो friends यह था detail यहां पर I am indoor के बारे में I hope आपको अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा वीडियो को like करो and share करना thank you very much